कल ना संडे का दिन था, बच्चे भी घर पर थे और बारिश भी बहुत तेज़ हो रही थी, अंदर बाहर हो रहे थे, हवा भी बहुत चल रही थी। मुझे बड़ा ही डर लग रहा था कहीं आयुष ज़्यादा बीमार ना हो जाए, क्योंकि उसको सर्दी खांसी तो पहले से ही हो रहे हैं। अब मैंने सोचा काम तो चलेगा नहीं, इसके लिए मुझे औषधि तो बनानी पड़ेगी, क्योंकि फ़ायदेमंद होती है और अधिकतर हमारे यहाँ सर्दी में ये दवाई बनी जाती है, किसी ना किसी को घर में हो जाती है। और दादी अम्मा की बताई हुई रेसिपी जो उन्होंने मुझे बहुत सालों पहले बताई थी और काफ़ी असर भी करती है सर्दी खांसी में। तो आज मैं दवाई बनाने जा रही हूँ अपने बच्चे के लिए यहाँ पर। तो मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम के लगभग अदरक को अच्छे से धो लिया था पानी में मथते हुए, मतलब हाथों से घिसते हुए आपको धो लेना है, छिलका निकल जाता है कुछ। बचे कुछ छिलके को आपको यहाँ चक्कू की मदद से यहाँ इस तरीके से छील लेना है। तो पीलर की यहाँ पर आप हेल्प ना लें, बिल्कुल यहाँ नाइफ या चम्मच को उल्टा करके छीलोगे ना तो इसका छिलका निकल जाएगा। हमें बस इसका पतला पतला सा यहाँ पर जो दिख रहा है ना छिलका, वो निकाल लेना है। और हाँ, कुछ कुछ अदरक जो काला काला हो या थोड़ा सड़ा सड़ा सा आ जाता है ना, उसे हटा भी देना। तो मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम अदरक यहाँ साफ़ कर लिया। अब साफ़ करने के बाद आपको छोटे छोटे इसके टुकड़े कर लेने हैं, मतलब जितने छोटे छोटे टुकड़े होंगे ना उतनी हमारे लिए आसानी होती है दवाई बनाने में, क्योंकि भाई बच्चे हैं, अदरक का टुकड़ा थोड़ा सा भी मुंह में चला गया ना तो फिर खाने में बहुत ज़्यादा इतराते हैं और फिर पसंद भी नहीं करते, वो कड़वा भी होता है ना, इसीलिए। यदि आपको पित्ती की बीमारी है तो आप उसमें भी इस दवाई को बनाकर खा सकते हो, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा और थोड़े दिन बाद जड़ से पित्ती ख़त्म हो जाएगी। सभी अदरक हमारा कट गया। उसके बाद मैंने मिक्सी के जार में ऐड कर दिया और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया फ़िलहाल के लिए, बट मुझे लगेगा इसमें पानी और डालना है तो डाल देना, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत यहाँ पर यही है कि आपको इसका एकदम पेस्ट बनाना है। आप देख सकते हो एक भी इसमें आपको अदरक के टुकड़े नज़र नहीं आएंगे, बढ़िया फाइन पेस्ट बन चुका है, क्योंकि इसे हमें छानना नहीं है तो पानी कितना भी चला जाएगा उससे दिक्कत आने वाली नहीं है, बट ये अच्छे से पिस जाना चाहिए। तो गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रखी और गाय का घी ले लिया दो चम्मच के लगभग, और अच्छे से गर्म होने देंगे। तो जो अदरक वाला पानी था ना बचा हुआ, मैंने सोचा मैं ही पी लूँ, क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं देख रही हूँ मेरे गले में जलन सी होती है, पानी वगैरह नहीं पी पाते, सर्दी का मौसम है, प्यास तो लगती नहीं है। अब काम करते करते थोड़ा थोड़ा पानी पी लेंगे तो हो सकता है गले की जलन मेरी सही हो जाएगी। और अब आपको यहाँ पर पेस्ट डाल देना है घी गर्म होने के बाद, और अच्छे से इसकी बुनाई करनी है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा चला लें जब तक कि अच्छे से गर्म नहीं हो जाए और इसमें एक उबाल सी नहीं आ जाए। उसके बाद गैस की फ्लेम स्लो कर दें। ओ शिट, आज ही काली मिर्च ख़त्म होने के लिए रखी थी, अब मुझे पीसनी पड़ेंगी। तो मैंने यहाँ पर काली मिर्च ले ली है जो कि हस्बैंड जी कुछ दिन पहले ही लेके आए थे। मैं क्या करती हूँ, इकट्ठा पीस के पाउडर बना लेती हूँ क्योंकि ज़रूरत पड़ती रहती है चाय वगैरह में भी। तो यहाँ पर मैं पीस के लेके आती हूँ। इसमें हमें काली मिर्च डालना होता है। तो अब मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, इसको भर लेती हूँ और उसके बाद इसमें दो छोटी चम्मच काली मिर्च डाल रही हूँ। टू टी स्पून के लगभग ही डाली, छोटी चम्मच है, ज़्यादा ना डालें। अदरक भी चिरपरा होता है और काली मिर्च भी चटपटी होती है, चिरपरी मतलब हमारे यहाँ बोला जाता है।
तो इस तरीके से मिक्स कर देना है आपको और इसको पका लेना है एक डेढ़ मिनट के लगभग। उसके बाद मैंने यहाँ पर चीनी डाल दी है, थोड़ा ये हल्का मीठा हो जाएगा तो बच्चों को अच्छा स्वाद लगता है और हल्की मिठास इसमें करी भी जाती है, वरना बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। तो छः चम्मच के लगभग मैंने यहाँ चीनी डाल दी है और अच्छे से चीनी को भी हम मिक्स कर देंगे। चीनी की जगह आप है ना गुड़ का भी यूज़ कर सकते हो। घी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच और घी डाल दिया। कोशिश करें गाय के घी में इस दवाई को बनाएं। यदि गाय का घी ना मिले तो फिर बफेलो के घी में भी आप इस दवाई को यहाँ बना सकते हो। अच्छे से मिक्स करें। अब हमें इसकी करनी है भुनाई। भुनाई करने में मतलब आपको टाइम लग जाएगा, यहाँ करीब सात से आठ मिनट लग जाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम कर दें और अच्छे से भुने और थोड़ा सा जुबान के टेस्ट को बढ़ाने के लिए काला नमक जाएगा। तो काला नमक डाल दिया था मैंने आधी चम्मच के लगभग। वो मैंने यहाँ पर इसको चार से पाँच मिनट पकाया और आप देख सकते हो इसके साइड में आपको घी भी अलग नज़र आ रहा होगा, बट इसकी अभी मुझे और भी ज़्यादा भुनाई करनी पड़ेगी जब ही जाके हमारी दवाई बनेगी। तो दवाई की पहचान ये आप देख सकते हो, मैंने इसको चमचे में रखा है, जैसे कि जैसी ही ये इधर से उधर बह नहीं रही, <coughs> बिल्कुल भी ये बह नहीं रही, सॉरी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर कर लेना है और उसके बाद गैस की फ्लेम ऑफ कर देना है। जब बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी हो जाए ना दवाई की, जब भी आपको बंद करनी है गैस, और इसको कढ़ाई में ही फैला दें और ठंडा होने दें और ठंडा होने का थोड़ा वेट करें। तो दोस्तों रेसिपी तो है नहीं ये जो मैं बोलूँ, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। अनफॉर्चुनेटली आपको कभी सर्दी खांसी हो जाए तो आप मेरी इस दवाई को ज़रूर बनाएं एक बार और आपको रिलीफ मिले तो प्लीज़ कमेंट में आके फिर मुझे बाद में बताएं। और हाँ, फिर वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाया करेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल ठंडा हो गया था हमारा यहाँ दवाई का मिश्रण जो है। उसके बाद मैंने छोटी छोटी सी बॉल्स बना ली, वो इसलिए क्योंकि एक एक गोली बच्चों को दे दो, एक एक दिन में एक ही गोली खानी है, ठीक है, ज़्यादा ना खानी, सुबह शाम वगैरह ऐसे नहीं, एक गोली ही काफ़ी होती है। एक शाम के टाइम ले लो, फिर सुबह तक आपको खांसी वगैरह में थोड़ा आराम मिलेगा, और दो तीन गोली खा लोगे तो पूरा ही आराम मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप गोली बनाकर रख सकते हो पूरी सर्दी में। यदि सर्दी खांसी को जुकाम बच्चे को, बड़ों को, किसी को भी हो जाए घर में, तो आप इस तरीके से उनको दे सकते हो। तो अच्छा लगा हो तो वीडियो, बाय।